अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपकी होस्ट कुलसुम जहां और आप देख रहे हैं केजे जी। I C C T twenty world cup में pakistan cricket team की जिस तरह बेइज्जती हुई है, बल्कि पूरी कौम की बेइज्जती हुई है, कल pakistan cricket team जिस तरह एक्सपोज हो गई है, बॉलर्स ने मैच बना कर दिया लेकिन बैटर्स ने पाकिस्तान को तबाही के मैदान पर पहुंचा दिया और इंडिया के हाथों छः रन से शिकस्त जो जिस तरह हुई है pakistan cricket team को, जिससे पाकिस्तानी शायकीन तो डिसहार्ट हैं ही, लेकिन साथ साथ हम ये देखते हैं कि एक जो ट्रस्ट था pakistan cricket team में कि pakistan cricket team at least India के ख़िलाफ़ कुछ करेगी, लेकिन वो कुछ ना हो सका। जिस तरह उसने आगाज़ किया pakistan cricket team ने अमेरिका के ख़िलाफ़, तो pakistan cricket team के जो फैंस थे वो मायूस हो चुके थे, लेकिन उम्मीद की किरण एक बाकी थी। लेकिन क्या कहें ऐसी टीम के बारे में, क्यों ऐसी टीम भेजी जाती है हमेशा, क्यों ऐसे लोग क्रिकेट बोर्ड में शामिल हैं, ऐसी टीम क्यों तश्कील देते हैं, आए इस हवाले से हम बात करेंगे। इस हवाले से आज हमने मदऊ किया है तारिक असलम साहब को। तारिक असलम साहब तीस साल से ज़ायद इलेक्ट्रॉनिक प्रिंट मीडिया में काफ़ी उन्होंने काम किया, काफ़ी महारत रखते हैं और स्पोर्ट्स एनालिस्ट के तौर पर आजकल मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पर नज़र आते हैं। तो मैं उनको welcome कहती हूँ सर। अस्सलाम वालेकुम सर।
वालेकुम सलाम। Thank you Kulsum, आपने मुझे ज़हमत दी इस इवेंट के हवाले से।
सर, pakistan cricket team की जो कल परफॉर्मेंस रही है, पाकिस्तान मैच जीते जीतते हार गया।
पाकिस्तान से तो वो कहते हैं ना कि मुआवजे की उम्मीद होती है या वो ख़ुद मुआवजा कर देती है, बात वही है।
हम्म
हम हमेशा अगर मगर ये वो, लेकिन जो चीज़ हमें करने की हम वो नहीं करते हैं।
हम्म
अब हालत ये हो गई है, ज़िम्बाब्वे से आप हार चुके हैं, आयरलैंड से आप हार चुके हैं, अफ़गानिस्तान से आप हार चुके हैं, अमेरिका से आप इस टी ट्वेंटी में हार चुके हैं, इंडिया से आपने जीता हुआ मैच खुद दे दिया हाथ में रख के, जी ले लें।
अफगानिस्तान से हम हार चुके हैं।
अब आप कहते हो ना हमारे बैट्समैन से ऊंची शॉटें नहीं लगती या वो चौके छक्के नहीं मार सक रहे हैं, तो भाई अब तो सिंगल डबल लेने थे, पर ओवर सिर्फ एक सौ बीस गेंदों पे एक सौ बीस रन ही बनाने थे। जब आपसे यही नहीं बन रहे तो फिर आप किस चीज़ के दावे? पैसे आपको अच्छे मिल रहे हैं, सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट में आप ए बी कैटेगरी में शामिल हैं, जो लाखों में आपकी आमदनी खाली मैच से मिल रही है, सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट से मिल रही है, डेली अलाउंस आपके माशाल्लाह दो सौ डॉलर से ज़्यादा हैं, जो ट्रिप लगे हुए हैं पसंद नापसंद चल रही है, किसी ने कहा मैं एक सीज़न लगा लूँ, दो सीज़न लगा लूँ, दोस्ती चल रही है, मैंने बाहर नहीं जाना। अब बीच में किसी चैनल पे मैं देख रहा था, तीन टी तीन वर्ल्ड कप वो टी ट्वेंटी थे, आई सी सी चैम्पियंस ट्रॉफी थी, वो कुछ छः आठ प्लेयर तो वही हैं जो उन वर्ल्ड कप में खेले हुए हैं, फिक्स हैं वो। अब वो पीछे ही नहीं जा रहे हैं, उनकी परफॉर्मेंस सवालिया निशान है।
गुज़िश्ता चार सालों में हम देखते हैं कि ये प्लेयर्स खेल रहे हैं, शादाब खेल रहे हैं, फ़खर खेल रहे हैं, हमारे इफ्तिखार खेल रहे हैं, लेकिन उनकी वही परफॉर्मेंस फ्लॉप है।
आप देखें ना, हमेशा क्वेश्चन मार्क होता है हमारी टीम पे किस चीज़ का, कप्तान कौन होगा।
Exactly.
आपने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से पहले ही कप्तान आपने तब्दील कर दिया, टीम में पहले ही रफ पड़ गई। अब अगर बाबर दोबारा कैप्टन आया है तो वो ये लिखवा के आया है कि भाई अगर परफॉर्मेंस जैसी भी हो, टीम हारे टीम जीते, मेरी परफॉर्मेंस कैसी हो, मुझे कप्तानी से नहीं हटाया जाएगा। लेकिन हमारे यहाँ तो अखलाकियात ही नहीं है। आप फुटबॉल में देखें, वर्ल्ड कप ख़त्म होता है, उसका कोच रिज़ाइन कर देता है कि मैं परफॉर्म नहीं कर सका, उसे चार साल पूरे मिलते हैं, चाहे कैसी परफॉर्मेंस भी हो, भले वो टीम फाइनल तक पहुंची हुई हो, लेकिन वो अखलाकी तौर पर उसमें इतनी ज़रूरत होती है रिज़ाइन कर जाए। हमारा कौन सा कप्तान है जिसमें अखलाकी ज़रूरत है? आप तो ज़बरदस्ती तो इस्तीफ़े लेते हो। सरफराज की मिसाल आपके सामने ही है, उससे आपने इस्तीफ़ा लिया ना, उसने नहीं दिया, उसने कहा ठीक है भाई मैं खेल रहा हूँ, आपको हटाना है हटा दो। भाई एक टीम जीत रही थी सरफराज की क़यादत में, टी ट्वेंटी में आपने उसको हटा दिया। जो लड़का मेरिट पे मोहम्मद ज़मान नहीं खिला रहे हो, आगा सलमान नहीं खिला रहे हो, अब्बास आफरीदी बेंच पे बैठा हुआ है, इब्रार बेंच पे बैठा हुआ है, क्योंकि अगर वो खेलेंगे तो शादाब बाहर हो जाएगा, हारिस रऊफ बाहर हो जाएगा, दोस्तियाँ ख़राब हो जाएंगी, इफ्तिखार बाहर बैठ जाएगा, तो हम वो लड़के लिए क्यों? आप आयरलैंड और वो
अच्छा, मुझे बताएं कि शादाब खान को आपने ऐसे ऑलराउंडर लिया टीम में, लेकिन कल वो बैटिंग से उन्होंने की और बॉलिंग नहीं कर रहे, तो ऐसे प्लेयर का क्या फ़ायदा?
हम्म मुझे तो मेन चीज़ लगा आ रही है आपके कैप्टन फेलियर, क्योंकि हमने अपने जो जितनी क्रिकेट देखी है, मुझे याद पड़ता है मैंने इमरान की कैप्टनशिप देखी, मैंने मियांदाद की कैप्टनशिप देखी, सलीम मलिक की देखी, वसीम अकरम की भी देखी, उसके बाद यूनस खान आए, मिसबा आए, लेकिन जो प्लेयर आए, शाहिद आफरीदी भी आए, लेकिन कहीं उन्नीस बीस था, लेकिन ऐसा कहीं भी नहीं था कि प्लेयर जान ही नहीं मार रहा। कैप्टन को पता है कि मैंने अपने प्लेयर को कैसे यूज़ करना है। आप अक्सर देखा होगा कि जी वो जब मुश्किल मरला आता है तो कैप्टन खुद लीड करता है या वो किसी प्लेयर को भेजता है। अब आप नाइन्टी नाइन का वर्ल्ड कप देख ले, अब्दुल रज़ाक बिल्कुल न्यू था, किसी को क्या पता, लेकिन कप्तान ने उस पर ट्रस्ट किया, वो वनडे पे जाके उसने रोटेट किया और वो इतना परफॉर्मेंस दी कि उस जैसा ऑलराउंडर अभी दोबारा हमें नहीं मिल सका।
Exactly you are saying right. लेकिन बात वही आ जाती है कि हमने इफ्तिखार को इसलिए शामिल किया था क्योंकि वो पावर हिटर हैं, हार्ड हिटर हैं और चौके छक्के लगाते हैं, लेकिन वो मुस्तकिल वो मैचेस में खेल रहे हैं, लेकिन अभी तक उनकी सिर्फ नेपाल एक ऐसी टीम है जिसमें उन्होंने सिर्फ सेंचुरी बनाई है, उसके अलावा दीगर ममालिक से जिस तरह टीम खेलती है उसमें उनकी कोई सेंचुरी भी नहीं है। तो ऐसे प्लेयर का क्या फ़ायदा, क्यों हमने टीम में उनको रखा हुआ है?
भाई मैं अपने एक साबिक चीफ सेलेक्टर और टेस्ट क्रिकेटर का इंटरव्यू सुन रहा था, जो हमारे किसी कुलीग ने किया था, उसने कहा था जिस ज़माने में हम डोमेस्टिक खेलते थे उस ज़माने में जो सिलेक्टर थे वो ऐसी जगह छुप के देख रहे होते थे कि प्लेयर कैसे परफॉर्म कर रहा है।
या छुप के देखते थे कि अच्छा एनालाइज करते थे, ऑब्जर्व करते थे कि क्या क्वालिटी है।
एनालाइज कर रहे थे, वो अखबारात में राइटर को देखते थे वो क्या एनालिसिस कर रहे हैं प्लेयर्स का।
हम्म हम्म
जब आपके पास सारी चीज़ें हैं, आपने एक एनालिसिस कर दिया ना, कुलसम ने ये एनालिसिस किया है कि ये प्लेयर ने इस साल डोमेस्टिक में इतने रन किए हैं, इतनी विकेटें ली हैं, इतनी विकेट कीपिंग में परफॉर्मेंस दी है, ये लड़का डिज़र्व करता है, टॉप फाइव में है, आप इसको सेलेक्ट कर लो या इसके साथ दो तीन है।
हम्म एग्जैक्टली हम्म
लेकिन ऐसा कहीं नहीं है कि वो ग्राउंड में भी उनको चेक कर लेते थे। अब आपने कहा जी वो एक प्लेयर ने पी एस एल खेला है, बस आप उसको दो मैचों के बाद उसको डाल दो। अब हमारी सिलेक्शन सिर्फ पी एस एल से हो रही है, चाहे वो टेस्ट टीम हो, वनडे हो या टी ट्वेंटी। जबकि इंडिया का स्ट्रक्चर देखें, सौरव गंगुली ने टीम को कहाँ ले गया है, क्योंकि वो खुद खेला हुआ है, उसने बोर्ड में जो बेसिक जो चीज़ है उसने अपना डोमेस्टिक क्रिकेट जो फोर डे फाइव डे उसको स्ट्रॉन्ग किया। आपके फाइव डे फोर डे में देखें क्या परफॉर्मेंस है।
क्या परफॉर्मेंस रही है। इवन क्या अभी जो राहुल द्रविड़ जो इनके कोच हैं, तो अभी उनका मुआहदा ख़त्म हो जाएगा, लेकिन उनका बी सी सी आई जो है उन उन पर ट्रस्ट नहीं कर रहे। वो कह रहे हैं नया कप नया कोच आना चाहिए, जबकि आप इंडियन क्रिकेट टीम की परफॉर्मेंस देखें, जिस तरह वो आ, एशिया कप में उसे टाइटल जितवाया, ठीक है, कोच नहीं करवाया सब कुछ।
हाँ,
तो यहाँ पर जो है कोचिंग का जो मरहला आता है, आपने गैरी क्रिस्टन को ही आपने मुआहिदा किया मैच से एक दिन पहले, मतलब मैच से एक महीने पहले, मेगा इवेंट है, एक महीने पहले आपने उनसे मुआहिदा किया, मुआहिदा करने के बाद आपने उनको वहाँ लेके गए, तो कोई प्रैक्टिस भी नहीं हुई है। और जब इंग्लैंड की जहाँ तक बात आती है, इंग्लैंड सीरीज़ में जिस तरह पाकिस्तान हारी, क्लीन स्वीप हुई, उसके उससे पहले आयरलैंड के खिलाफ, तो पाकिस्तान क्रिकेट टीम कब ये तमाम चीज़ें सीखेंगी?
असल में हमें वही रिवायती जुमले जो हम अखबारात में भी लिखते हैं या टीवी पे भी उसमें चीज़ें आती हैं कि जी अब तो ऑपरेशन क्लीन अप होगा, टीम का पोस्टमार्टम होगा, बस मोहसिन वो पोस्टमार्टम क्या करेंगे, पहले वो अपने सर्जरी, उन्होंने कहा सर्जरी तो बोर्ड के अंदर होनी चाहिए, जो अपने ओहदों पे लोग बैठे हुए हैं,
आज क्या है ना, मोहसिन नकवी साहब ने कहा, चेयरमैन पी सी बी कहते हैं क्या है कि सर्जरी होगी, सर्जरी की ज़रूरत है। एग्जैक्टली, आप ये देखें वहाब रियाज जो सिलेक्शन कमेटी में बैठे हुए हैं, क्या काम है, प्लस उनकी क्या, आप ये देखिए क्या वर्थ है।
क्या काम है उसका।
वो बेसिकली प्लेयर थे, प्लेयर के बाद रिटायर हुआ है और रिटायर के बाद निगरा क्रिकेट बोर्ड पंजाब में पहुंचे वो, और उसके बाद आपने उसको सिलेक्शन कमेटी में आप उनको लेकर आ गए।
हाँ
तो कहने का मकसद ये कि इसमें कोई, सबसे पहले तो सर्जरी वहाँ से होनी चाहिए, सिलेक्शन कमेटी से होनी चाहिए। आप क्या कहते हैं?
भाई देखें ना, आपकी मेरिट क्या है भाई, देखें राइट मैन राइट जॉब, आप कोई चीज़ कर ही नहीं रहे हो, आपकी सिलेक्शन क्या है।
हम्म एग्जैक्टली
आप जूनियर टीम दें किसी अपने एक्स क्रिकेटर को जिसकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी रही हो, वो बेहतर कोच हो, प्लेयर को जज करता हो। मैं यहाँ बात करूँगा आमिर सुहेल की। मुझे याद होता है दो हज़ार तीन में जब पाकिस्तानी टीम वर्ल्ड कप से वापस आके फर्स्ट राउंड में बाहर हो गई थी, वो गई नहीं टीम आगे, क्योंकि ज़ाहिर है नाइन्टी नाइन का फाइनल खेली और दो हज़ार तीन में कप्तान चेंज था।
हम्म हम्म
तो क्या हुआ, चीफ सेलेक्टर आमिर सुहेल आए, उसने नए लड़के ग्रूम किए, हफीज़ उस टीम में था, शुएब मलिक उस टीम में था, वो बिल्कुल फ्रेश टीम लेके आए। उसको लड़कों का पता है, ज़ाहिर है वो खुद बेस्ट ऑलराउंडर थे, लेकिन उन्होंने सिलेक्शन में कोई ज़्यादा गड़बड़ नहीं की, मेरिट पे लड़के लिए। तो आप ऐसे प्लेयर को लाओ, आप राशिद लतीफ़ को ले आओ, वो भी यही चीज़ों पे करते हैं, लेकिन वो कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे किसी चीज़ पे। आप जब तक जूनियर टीम किसी अच्छे प्लेयर्स को ना दें, और वो जूनियर का आपको कॉन्सेप्ट ही नहीं है, कहाँ है आपकी अंडर नाइनटीन टीम, बस आपने एक ही प्लेयर को लगा लिया। मुझे ज़माने से याद है मंसूर राना साथ ही चल रहे, मैं अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप दो हज़ार आठ में मलेशिया में था, यही मंसूर राना था। अब प्लेयर्स को आपने बताया नहीं कि भाई चार रन चाहिए, आप इतने कर लो, हम इतने टारगेट पे आ जाए मैच जीत जाएंगे। आपने कुछ नहीं किया, अगले दिन मैच गया, साउथ अफ्रीका जीत गया, जो आप मैच जीत रहे थे। बारिश के बाद आपको क्या पता चलना क्या होगा, कुछ नहीं। लेकिन अगर आप यही टीम किसी अच्छे पाकिस्तानी एक्स क्रिकेटर को दें, वो माशी तौर पर भी मुस्तकम होगा, मेहनत भी करेगा, लड़कों को उसकी लैंग्वेज भी समझ में आएगी। जब तक आप सोलह और उन्नीस को ग्रूम नहीं करेंगे, लड़के ऊपर नहीं आएंगे, क्योंकि लड़के आपको पता है लीग पे बहुत पैसा है, पैसा बहुत इन्वॉल्व हो गया है, अब प्लेयर जो है ना नहीं है, परफॉर्म नहीं कर पा रहे। अब वो लड़के लें जो मेरिट पे खेलना हो, जिनका हक हो, जो परफॉर्म नहीं कर रहे हैं, दोस्तियाँ छोड़ें, ये पाकिस्तान की टीम है, किसी के घर की टीम नहीं है।